Namaskar सभी को, एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel comewithnature में। अब की बार जैसे गर्मियाँ बाकी टाइम से ज़्यादा हुई है और गर्मियाँ भी क्या मतलब यूँ लगा लो कि जो लुएँ हैं वो बहुत टाइम तक चली हैं। अभी जैसे कि जो टेम्परेचर है जो 45 के आसपास हो जाता है, तब जब गर्म लुएँ चलती है और टेम्परेचर 45 के आसपास होता है, तब पौधे की कंडीशन ऐसी हो जाती है कि वो उसके जो पत्ते हैं वो झुलसने लगते हैं। अब मैं आपको यहाँ पे एक जो प्लांट, दो प्लांट है वैसे तो एक ही पोट में लगे हुए हैं। अब देखिए यहाँ पे मैं आपको डिफरेंस दिखाती हूँ। एक तो मतलब एक ही मिट्टी में लगे हुए पौधे एक साथ तैयार किए हुए हैं, एक ही प्लांट जैसे Croton Plant है तो एक ही प्लांट है, ये प्लांट अलग अलग है लेकिन पौधे का नाम एक ही है। लेकिन देखो ये वाला जो प्लांट है ये बिल्कुल से सही है, इसमें किसी तरह की कोई भी दिक्कत नहीं है, इसी मिट्टी में लगा है, इसी इन्वायरमेंट में रहा है और सब कुछ एक जैसा होते हुए ये हमारे जो प्लांट है वो ऐसे कैसे हो जाते हैं। अब ये दूसरा प्लांट देखो, ये बिल्कुल इसके जो पत्ते हैं वो गर्मी से झुलस गए हैं। गर्मी भी क्या बोले कि जो गर्म लुएँ चलती है ना, उससे आपका जो पौधा है वो इस तरह से ख़राब हो सकता है। तो उसे हमें कैसे बचाना है, यही रहेगा आज की वीडियो में। तो ये दोनों जो प्लांट थे मेरे, ये मैंने एयर लेयरिंग से तैयार किए थे। मैंने एक वीडियो शेयर किया था आप लोगों के साथ, आप लोगों को काफ़ी पसंद की है वो, कि 20 दिन में मैंने ये प्लांट तैयार किए थे एयर एयर लेयरिंग से। और ये वही प्लांट है। फिर बाद में मैंने जब इनको जब लगाया तो मैंने एक ही पोट में लगा दिए थे। और अब देखो इस प्लांट की गर्मी की वजह से जो लुएँ चल रही है उससे देखो ऊपर का जो नाजुक वाला पोर्शन है वो इस तरह से हो गया, बिल्कुल तहस नहस हो गया है, यानी झुलस गया है। और पत्तों की कंडीशंस तो आप देख ही रहे हो, आप सारे पत्ते इसके मतलब यूँ लगा लो 80% पत्ते इसके ख़राब हो गए हैं। अब देखो डिफरेंस यही है कि ये एक ही मिट्टी में लगे हैं, एक ही पोट में है, एक सब कुछ एक चीज़ होते हुए भी ये प्लांट में इतना फ़र्क कैसे हो गया। अब वो मैं बताती हूँ उसका रीज़न क्या है। तो शेड में होते हुए भी प्लांट ऐसे क्या हो गया कि ये जो प्लांट रखा था ये रखा था दीवार की तरफ, इस तरफ दीवार थी और ये बाहर की तरफ था, यानी जब लुएँ के थपेड़े आते थे ना तो वो सीधे इस वाले प्लांट, यानी जो प्लांट ख़राब हुआ है ना वो लू लुएँ हैं वो इसको ज़्यादा लगी हैं। और यही एक रीज़न रहा है कि जब गर्म हवाएं चली है तब ये पौधा तो सेफ रह गया और जो दूसरे वाला है इसके जो ख़राब हो रहा है वो ऊपर से भी बर्न हो गया, उसके पत्ते सारे जो है वो भी बर्न हो गए और अगर थोड़ा बहुत बचा है तो उनकी भी कंडीशंस ख़राब होने वाली है। तो कंडीशन हमारे प्लांट की सही रहे इसके लिए हमें क्या करना था कि हमें प्लांट को या तो इंडोर रखना था। अब मैं इंडोर बहुत कम रख पाती हूँ क्योंकि बच्चे इसकी मिट्टी निकाल देते हैं, तो वो तो चलो मेरा पर्सनल रीज़न हो गया। लेकिन यहाँ पे मैं एक चीज़ और दिखाना चाहूँगी आपको कि ये जो प्लांट है जो ख़राब हुआ है उसमें आप नीचे से देख पा रहे होगे छोटे छोटे ब्रांचें हैं ना, वो नीचे से बहुत सारी निकल रही है। यानी एक प्लांट तो ये जो एक ब्रांच है ये बड़ी हो रही है, बाकी छोटे छोटे आपको दिख पा रहे हैं, ग्रोइंग जो पॉइंट है वो बिल्कुल छोटे छोटे हो रहे हैं, लेकिन जो हेल्दी प्लांट है मेरा किसी तरह की दिक्कत नहीं है उसमें। ये जो है जो छोटे छोटी यहाँ से टहनियाँ निकलेंगी, या दो या तीन ही है। अगर हम प्लांट को घुमा के दिखाती हूँ तो भी इसमें यहाँ पे कहीं नहीं है, सिर्फ मुझे तीन इसकी ब्रांचें जो निकलेंगी यहाँ से वो दिख रही है। और जो प्लांट ख़राब हो रहा है उसमें आप क्लियर देख पा रहे हो कितनी सारी ब्रांचें, मतलब अगर मैं इसे काउंट करती हूँ तो लगभग 18-19 ब्रांचें हैं यहाँ से निकलेंगी जो प्लांट को काफ़ी बुशी बनाएंगी। तो अब ऊपर से जैसे प्लांट पे लुएँ ज़्यादा लगी है, एक तो जहाँ पे ये रखा था वो सीधे इस पे लुएँ लगी है, गर्म जो लू है वो लगी है, उस वजह से ख़राब हुआ है। दूसरा एक छोटी सी विंडो थी वहाँ रख रखा था, प्लांट शेड में था, लेकिन गर्मी तो गर्मी की वजह से तो प्लांट हमारा ख़राब हुआ है ना, यानी गर्म लुएँ जो सीधा इफेक्ट कर रही थी उस वजह से हमारे जो क्रोटोन की इस तरह की हालत हुई है। तो आपका पौधा इस तरह से ख़राब होता है तो आप तो सबसे पहले तो उसके जो ये पत्ते जो ख़राब हो रहे हैं इनको सबको हटा दीजिए, क्योंकि ये प्लांट की जो एनर्जी है वेस्ट करेंगे और इससे ज़्यादा कुछ नहीं है। और जो प्लांट जैसे जो पत्ते जो आधे मतलब ठीक है और आधे ख़राब हुए हैं उन्हें हमें हाफ कट कर देना है, बाकी हमें छोड़ देना है। हो सकता है ये भी बाद में सूख के गिर जाए, लेकिन अभी हमें ये कोशिश करनी है कि जो प्लांट पे जो पत्ते ख़राब हो रहे हैं सिर्फ उनको हटाएं। और जैसे मैंने बताया कि हाफ पत्ता ख़राब हो रहा है तो हाफ को कट कर दे, मतलब जो ख़राब वाला हिस्सा है उसे कट कर दे, बाकी इसमें रख। क्योंकि जैसे मेरा प्लांट जो है वो 80% इसके पत्ते हैं वो ख़राब हो गए हैं, तो सारे हटा देंगे तो प्लांट खाना कहाँ से बनाएगा। तो उस वजह से जो पत्ते सही हैं, आधे सही हैं, उनको हमें आधे ही कट करना है, और जो बिल्कुल वो हो चुका है ख़राब उन्हें हमें हटा देना है। अब देखिए ये जो मैंने मतलब इसके सारे जो लीव्स थे ख़राब जो थे वो हटा दिए हैं। और उसके बाद देखो एक तो प्लांट कितना अच्छा लग रहा है। हाँ हालांकि थोड़ा स्पेस इसमें कम दिख रहा होगा, मतलब भरा भरा प्लांट जैसे पहले था वैसा नहीं रहा, लेकिन कुछ ही दिनों बाद ये नीचे से जो ब्रांचें दिखाई है ना मैंने, ये सारी निकल के आएंगी और जो प्लांट है वो मेरा और भी काफ़ी बुशी हो जाएगा। और जब मानसून का टाइम आएगा तब मैं इसे रिपोर्ट करके अलग अलग पोट में कर दूँगी, क्योंकि प्लांट बड़े भी हो जाएंगे। अब मैं ये जो आपको दिखा रही हूँ, अगर ऊपर से कोई भी यहाँ पे जैसे कोई एक छोटी सी टहनी थी वो मेरे हाथ से टूट गई, तो मैंने इतनी छोटी कटिंग भी लगाई हुई है, आप इतनी छोटी भी कटिंग इसकी लगा सकते हैं, वो भी लग जाती है। लास्ट ईयर बच्चे के हाथ से जैसे ऊपर का जो पोर्शन है ये नाजुक होता है, तो वहाँ से एक दो इस तरह की जो टहनी थी वो टूट गई थी, तो मैंने लगाई थी, वो ईजिली लग गई थी, इसलिए मैं बोल रही हूँ कि इतनी छोटी कटिंग भी लग जाती। तो इस प्लांट को जैसे इस तरह से साफ़ करने के बाद जो ऊपर से अगर जो टिप वाला पोर्शन है, यानी सबसे ऊपर वाला पोर्शन है, जैसे इसमें तो सारे ही जो हेल्दी प्लांट है मेरा, किसी तरह की प्रॉब्लम नहीं है, वो तो सारे ठीक है, लेकिन जो ख़राब होने वाला प्लांट था उसमें से इतने सारे जो ये लीव्स निकले हैं, जो ख़राब पत्ते हैं, वो हम इन्हें कंपोस्ट में यूज़ कर लेंगे। और जैसे कि मैं बता रही थी अभी जो टिप वाला पोर्शन है वो ख़राब हो जाता है तो उसे कट करके और थोड़ा मॉइस्चर होल्ड करने के लिए या तो आप नेल पेंट लगा दीजिए या हल्दी जैसे हल्दी को थोड़े से पानी में मिला के उसको और वो ऊपर से लगा दीजिए। तो उससे क्या होगा कि जो प्लांट में डाईबैक की जो कंडीशन है वो नहीं होएगी। साथ में मिट्टी की गुड़ाई ज़रूर कर दे क्योंकि प्लांट थोड़ा शौक में है, क्योंकि शौक इसलिए है कि बहुत सारे पत्ते एट्टी परसेंट पत्ते जब ख़राब हो जाते हैं और उनको हम हटाते हैं तो फिर थोड़ी उसकी केयर की ज़रूरत होती है। हाँ, इतनी ज़्यादा गर्मी अगर हो रही है तो आप खाद ना दे, अगर खाद दे रहे हैं तो आप लिक्विड फॉर्म में खाद से दे सकते हैं, जैसे पानी में डाइल्यूट करके और दो तीन दिन तक पानी में खाद को भिगोए रखें और उसके बाद उस पानी को आप दे दीजिए। सीधे इसमें गोबर खाद वगैरह यूज सीधे ना करें गर्मी के टाइम में। और हमें शेड में रखना है, अगर पॉसिबल हो तो आप इसे इंडोर रखिए। <laughs> मैं इंडोर नहीं रख पाती हूँ, मैं थोड़ी मैं जैसे बालकनी में रख देती हूँ, क्योंकि छोटे बच्चे जब घर में होते हैं ना तो छोड़ते नहीं, वो उसकी गुड़ाई करने लग जाता है, उस वजह से मैं इंडोर नहीं रख पाती। एक गर्मी में हम क्या समझते हैं कि प्लांट के जैसे पत्ते अगर किसी भी कारण से ख़राब हो रहे हैं तो हम उसमें भर भर के पानी देते हैं। हमें पानी इसमें तभी डालना है जब ऊपर की सोयल है वो सूखने लगे। और क्रोटोन में मतलब जब प्लास्टिक के पोट में जब प्लांट लगा होता है तो अच्छे से एरेशन नहीं हो पाता और वो यही कारण होता है कि पौधा मरने लग जाता है। तो आप एक चीज़ का ध्यान रखें, एक तो पानी जो पौधे को है वो ऊपर की सोयल सूखने के बाद ही दे, अगर ज़्यादा पानी रहेगा तो फिर प्लांट ख़राब हो जाएगा। दूसरी चीज़ है कि ये मिट्टी का जो पोट है वो यूज़ करें। देखो मैं बहुत बार बता चुकी हूँ कि Croton Plant को अगर आपने लगा रखा है तो मिट्टी के पोट में लगाइए, गर्मियों में ख़राब नहीं होगा, पौधा अच्छे से ग्रोथ करेगा। और गर्मियों में जो प्लांट है वो अच्छे ग्रोथ करते हैं, लेकिन उसको बस थोड़ा हमें थोड़ी सी केयर वगैरह की ज़रूरत होती है, वो अगर हम ध्यान में रख ले तो।
इसके अलावा अब जैसे बारिशों का टाइम आ रहा है तो जैसे ही बारिशें शुरू हो जाए तो आप इसकी Cutting लगा सकते हो। आप इसकी एयर लेयरिंग से बहुत सारे प्लांट तैयार कर सकते हो। मैंने video डाल रखा है, उसे देख के आप एयर लेयरिंग से आप 20-25 दिन में एक अच्छा पौधा तैयार हो जाएगा। उसका जो लिंक है वो मैं video का जो लिंक आई बटन पे दे दूँगी, उसे देख के आप बहुत सारे पौधे तैयार कर सकते हो। और इस तरह से अगर आपका लू से कोई पौधा ख़राब हुआ है तो उसे आप बचा भी सकते हो। ये video आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। अगर अच्छी लगे तो लाइक और शेयर बिल्कुल कंजूसी ना करें। Thank you.